Welcome back to Malviya CAD solution. तो यहाँ पर देखिए हम आज इस वीडियो में 3core वायर कैसे डिजाइन करते हैं उसके बारे में सीखेंगे। देखिए यहाँ पर हमने ये वायर क्रिएट किया है जिसके टर्न्स भी हमने यहाँ पर अप्लाई किए हैं। देखिए इस तरह से इस राउंड में इस वायर को हमने क्रिएट किया है। आप वीडियो पर एंड तक बने रहिए और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने न्यू पार्ट ओपन कर लिया है। फिर यहाँ पर सबसे पहले टॉप प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करेंगे। ओरिजिन पॉइंट से आपको इस तरह से ड्रैग कर देना है। फिर यहाँ पर इसका डायमीटर अप्लाई करेंगे 200 mm। अब यहाँ पर फीचर टैब ओपन करेंगे और यहाँ पर हेलिक्स एंड स्पाइरल एक्टिवेट करेंगे। अब इसमें देखिए पिच एंड रिवोल्यूशन आपको डिफाइन करना है। Pitch and revolution, constant pitch, pitch आपको 8 mm अप्लाई करनी है। 15 इसके रेवोल्यूशन रहेंगे अपसाइड में। देखिए इस तरह से, तो हम यहाँ पर 15 अप्लाई कर देते हैं। यहाँ पर इसका एंगल 90 डिग्री रहेगा और आपको क्लॉकवाइज यहाँ पे सिलेक्ट करना है, फिर ओके कर देना है। अब हम यहाँ पर फ्रंट प्लेन सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर स्केच ड्रॉ करना है। इमेज क्वालिटी इसकी सेट कर देते हैं हम। सेटिंग में जाएंगे, डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टी, इमेज क्वालिटी यहाँ पर हायर कर देंगे। अब यहाँ पर एक सर्कल ड्रॉ करना है और इसका डायमीटर अप्लाई करना है 3.5 mm। यहाँ पे टॉप में इसे सेट कर देना है। यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है, फिर हेलिक्स को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर पियर्स कर देना है। अब यहाँ पर इस सर्कल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर कंस्ट्रक्शन अकॉर्डिंग इसे सेट करना है। अब फिर से यहाँ पर एक सर्कल सिलेक्ट करना है और यहाँ पर ड्रॉ करना है सर्कल। यहाँ पर सर्कुलर पैटर्न, स्केच पैटर्न, फिर यहाँ पर इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। आर्क यहाँ पे इसे सिलेक्ट कर दिया है और नंबर ऑफ पैटर्न 3 करने हैं। अब इसका डायमीटर 3 mm अप्लाई करेंगे, फुली डिफाइन, कैलकुलेट, ओके।
तो देखिए इस तरह से स्केच ये क्रिएट कर दिया हमने और इसे एग्जिट कर देंगे। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर आपको जाना है Swept बॉस में, Swept बॉस बेस एक्टिवेट करना है। फिर यहाँ पर जो प्रोफाइल हमने यहाँ पे क्रिएट की थी, यहाँ पे प्रोफाइल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसका पाथ सिलेक्ट करना है। अगर ये हेलिक्स आपको सिलेक्ट नहीं हो रहा है तो आप डायरेक्टली यहाँ पर इसमें जाकर हेलिक्स को सिलेक्ट कर देना है हमें। देखिए यहाँ पर इस तरह से ये अप्लाई हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर देखिए ऑप्शन वाला जो यहाँ पे देखिए फीचर ट्री मैनेजर में ऑप्शन आपको दिखेंगे, इसे ओपन करना है। फिर यहाँ पर प्रोफाइल ओरिएंटल, यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे फॉलो पाथ। फिर प्रोफाइल ट्विस्ट, प्रोफाइल ट्विस्ट में आपको सिलेक्ट करना है स्पेसिफाइड ट्विस्ट वैल्यू। फिर यहाँ पर ट्विस्ट कंट्रोल, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है रेडियंस। आप देखिए ध्यान से, तीन चीज है इसमें, डिग्रीज, रेडियंस और रिवॉल्यूशन, तो आपको रेडियंस सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर डायरेक्शन वन में आपको यहाँ पर 60 नंबर टाइप करना है। इसके टर्न्स हमने 60 अप्लाई किए हैं। अभी ये कैलकुलेट में थोड़ा प्रोसेस लेगा। फिर यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है मर्ज टेंजेंट फेस, इसे टिक कर देना है और फिर ओके कर देना है। यहाँ पर हेलिक्स हाइड कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर टर्न्स परफेक्टली यहाँ पे अप्लाई हो गए हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले जो फर्स्ट वाला वायर है इसे सिलेक्ट करेंगे और इसका अपीयरेंस में जाकर कलर चेंज करेंगे। अपीयरेंस ओपन करना है, फिर प्लास्टिक में जाएंगे। प्लास्टिक में आपको मीडियम ग्लोस सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम रेड अप्लाई कर देंगे तो रेड कलर हो जाएगा। और फिर सेकंड वाला यहाँ पर ब्लैक या ब्लू जो भी आप देना चाहते हैं, सिलेक्ट करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर ब्लू अप्लाई कर देता हूँ और यहाँ पर थर्ड वाला जो है उसमें येलो अप्लाई कर देते हैं। तो देखिए इस तरह से ये 3core वायर हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है। देखिए इसके टर्न्स भी कंप्लीटली यहाँ पर अप्लाई हो गए हैं।
तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए गुड बाय।